हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप सब अच्छे होंगे। मैं माही स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने channel create with Mahi twenty में। तो फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो है उसमें मैं बताने वाली हूँ कि कैसे बच्चों को हिंदी आप आसानी से लिखना सिखा सकते हैं। देखिए, बच्चा जो है वो ए बी सी और वन टू थ्री लिखना तो सीख जाता है, पर हिंदी जो है काफ़ी मुश्किल होती है, क्योंकि हिंदी में काफ़ी टेढ़े मेढ़े घुमावदार अक्षर होते हैं जो कि बच्चों को इतनी जल्दी नहीं समझ में आते। तो आपने बच्चों को स्टार्टिंग में प्लेन शीट पे ही लिखना सिखाना है। इस तरह की प्लेन शीट ले लीजिए और उसमें बिग बॉक्सेस बना लीजिए, बड़े बड़े बॉक्स बना लीजिए। आपने बच्चों को शुरू में इस तरह की कॉपी नहीं देनी है, इस तरह की लाइनिंग, छोटी लाइनिंग वाली कॉपी नहीं देनी है। आपका बच्चा अभी इस तरह की बाउंड्री में नहीं लिख पाएगा, वो भी हिंदी, हिंदी जो कि सबसे टफ होती है बच्चों के लिए। तो आपने इस तरह से पहले बड़े-बड़े बॉक्स बना लेने हैं। हो सकता है आपका बच्चा इन बॉक्सेस में छोटा भी बना सकेगा, या फिर वो बड़ा भी बना सकता है, या फिर वो इतना बड़ा भी बना सकता है, ठीक है। तो इसमें बच्चों को किसी तरह की परेशानी नहीं होगी, किसी तरह की बाउंड्री नहीं होगी। तो चलिए, शुरू में आपने बच्चों को सबसे पहले क्या सिखाना है। शुरू में आपने बच्चों को क ख ग लिखना नहीं सिखाना है, क्योंकि वो बहुत ही घुमावदार होते हैं। तो सबसे इजी जो है हिंदी में, आप उसे ऊ लिखना सिखाइए सबसे पहले। ऐसे आप बच्चों को बोल सकते हैं, जैसे थ्री लिखा जाता है वैसे बनाने को। थ्री लिख दिए, इस, इसको बोलेंगे ऊ। और इसी तरह से ऊ बड़ी ऊन भी लिख के बताइए। ऐसे थ्री लिख के यूं करके पूंछ बना देनी, ऊ बड़ी ऊन। हिंदी में कोशिश करनी है कि जो जो अक्षर सिमिलर हैं वही सबसे पहले आपने लिखवाने हैं बच्चों को। ये ऊ हो गया, ऊ बड़ी ऊ हो गया। अब जब बच्चा आपका ये लिखने लगेगा तो उसे अ लिखना बताइए। इस तरह से ऊ बनाकर स्लीपिंग लाइन, स्टैंडिंग लाइन बन गया अ। और जब अ लिखना सीख जाएगा तो वो आ भी लिखना सीख जाएगा। आप बच्चों को कह सकते हैं अ बनाकर एक और बड़ी लाइन डाल देनी है। ये हो गया हमारा अ बड़ा आम। इसके बाद आप बच्चों को र लिखना सिखाइए इस तरह से। र, जब बच्चा र सीख जाएगा तो वो ए छोटी एड़ी भी लिखना सीख जाएगा। इस तरह से र बना के इस तरह से ए छोटी एड़ी, ए छोटी एड़ी और ए बड़ी ऐनक भी सिमिलर है। तो जब ए छोटी एड़ी लिख लेगा तो ए बड़ी ऐनक भी उसके लिए आसान हो जाएगा लिखना। इस तरह से करके इस तरह से ए बड़ी ऐनक।
अब आपने बच्चों को व लिखना सिखाना है। व भी काफ़ी इजी है। जैसे कि वन डालकर इस तरह से। व। व और ब, ये भी सिमिलर है। व लिखना आ जाएगा तो ब भी लिखना आ जाएगा। इस तरह से व बनाकर ऐसे। ब। जब व और ब लिखना सीख जाएगा तो आप उसे क लिखना सिखाइए। ऐसे। वन डालकर व बनाकर इधर से यूँ करके पूंछ बना देनी है। ये बन गया हमारा क। ठीक है? उसके बाद अब वो र लिखना भी सीख गया है, ए छोटी एड़ी भी सीख गया है, ए बड़ी ऐनक भी सीख गया है तो आप इस, उसे ख भी लिखना सिखा सकते हैं बहुत ही आराम से। जैसे आप बच्चों को बोलिए कि र बनाकर और ये व बना देना है। ऐसे ऐसे। ये हो गया ख। तो इस ट्रिक से अगर आप बच्चों को लिखना शुरुआत में सिखाएँगे ना तो बच्चा आपका हंड्रेड परसेंट बहुत ही आसान तरीके से सीख जाएगा लिखना। तो ये हमारा हो गया क, ख भी हो गया। उसके बाद घ बनाना सिखाइए। जैसे कि आप बच्चों को बोल सकते हैं कि उल्टा थ्री बनाने, जैसे कि थ्री इस तरह से होता है। आपने बच्चों को कहना है उल्टा करके थ्री बनाना है, ऐसे वन, ये हो गया घ। और जब घ सीख जाएगा तो ध से धनुष भी सीख जाएगा। इस तरह से यहाँ से थोड़ा सा टर्न कर देना है। ये हो गया ध से धनुष। और जब घ और ध लिखना सीख जाएगा तो वह छ भी आसानी से लिख लेगा। इस तरह से उल्टा थ्री बनाकर इसको ऐसे कर देंगे। ये हो गया छ। उसके बाद ई छोटी इमली लिखने में बच्चों को बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है तो आपने कैसे सिखाना है? छोटा सा वन डालकर जैसे एस बनाता है बच्चा, उससे कहिए एस बनाने को इस तरह से, फिर इधर से टर्न कर देना है। ये हो गई ई छोटी इमली। और ई छोटी इमली सीख जाएगा तो ई बड़ी ईख भी सीख जाएगा। इस तरह से छोटा वन एस बनाकर और इधर से ऐसे, ई बड़ी ईख। तो उम्मीद करती हूँ आपको समझ आ रही होगी मेरी वीडियो कि किस तरह से आप बच्चों को हिंदी लिखना सिखा सकते हैं बहुत ही आसानी से। तो कोशिश करनी है कि पहले सिमिलर अक्षर सिखाने हैं बच्चों को, जैसे मैंने सिखाया ऊ, बड़ा ऊ, अ, बड़ा आ, ए, बड़ी ए, व, ब, घ हो गया, ध हो गया, ई, बड़ी ई, इस तरह के सिमिलर अक्षर पहले आप लोगों ने बच्चों को सिखाना है। तो उम्मीद करती हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अगर हेल्पफुल रही होगी तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, ताकि मेरी आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुँच सके। Thank you, thanks for watch, bye bye.